शिक्षा के जगत की लेटेस्ट वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए VM Classes और आप देख रहे हैं VM Classes. आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे हिंदी साहित्य के जाने माने और बहुत ही फेमस कवि विश्वंभरनाथ शर्मा कौशिक द्वारा लिखित कहानी रक्षाबंधन को। तो बिना टाइम स्किप किए हम पढ़ते हैं विश्वंभरनाथ शर्मा कौशिक द्वारा लिखित कहानी रक्षाबंधन को। तो चलिए पढ़ते हैं। माँ, मैं भी राखी बांधूंगी। श्रावण की धूमधाम है। नगर वासी स्त्री पुरुष बड़े आनंद तथा उत्साह से श्रावणी का उत्सव मना रहे हैं। बहनें भाइयों के और ब्राह्मण अपने यजमानों के राखियां बांध बांध कर चांदी कर रही हैं, चांदी कर रही हैं यानी कि स्वागत कर रही है। ऐसे ही समय एक छोटे से घर में दस वर्ष की बालिका ने अपनी माता से कहा, माँ मैं भी राखी बांधूंगी। उत्तर में भारत ने एक ठंडी माता ने एक ठंडी सांस भरी और कहा, किसके बांधेगी बेटी? आज तेरा भाई होता तो। माता आके झुक आगे आगे कुछ कह न सकी। उसका गला रूंध गया और नेत्र अश्रुपूर्ण हो गए। अबोध बालिका ने अटलाकर कहा, तो क्या भैया के ही राखी बांधी जाती है और किसी के नहीं? भैया नहीं है तो अम्मा मैं तुम्हारे ही राखी बांधूंगी। इस दुख के समय भी पुत्री की बात सुनकर माता मुस्कुराने लगी और बोली, अरे तू इतनी बड़ी हो गई, भला कहीं माँ के भी राखी बांधी जाती है? बालिका ने कहा, वाह, जो पैसा दे उसी के हाथ बांधी जाती है। माता, अरे कंगली, पैसे भर नहीं, भाई के ही राखी बांधी जाती है। बालिका उदास हो गई। माता घर का काम काज करने लगी। घर का काम शेष करके उसने पुत्री से कहा, आ तुझे निहा नहला दूं। बालिका मुख गंभीर करके बोली, मैं नहीं नहाऊंगी। माता बोली, क्यों नहावेगी क्यों नहीं? बालिका, मुझे क्या किसी के राखी बांधनी है? <coughs> माता ने कहा, अरे राखी नहीं बांधनी है तो क्या नहावेगी भी नहीं? आज त्योहार का दिन है, चल उठ नहा। बालिका, राखी नहीं बांधूंगी तो त्योहार कहाँ का, यानी कि त्योहार कहाँ का, मेवाड़ी भाषा में से त्यौहार कहा जाता है। माता कुछ क्रोध होकर कहा, ठीक है ना, अरे कुछ सीढ़न हो गई है, राखी राखी रट लगा रखी है, बड़ी राखी बांधने वाली है, ऐसे ही होती तो आज यह दिन देखना पड़ता। पैदा होते ही बाप को खा गई, ढाई बरस के होते होते भाई का घर छुड़ा दिया, ऐसे ही कर्मों से सब कुछ नाश हो गया। बालिका कुछ अभ्रमित हुई और आंखों से आंसू भर हुए चुपचाप नहाने को उठी हुई। एक घंटा पश्चात हम उसी बालिका को अपने घर के द्वार पर खड़ी देखते हैं। इस समय भी उसके सुंदर मुख पर उदास उदासी विद्यमान है। अभी उसके बड़े बड़े नेत्रों में पानी छल छला रहा है। विश्वंभरनाथ कौशिक जी जो है ये अपने पुस्तक में लिख रहे हैं, यानी कि ये कहानियों में जो जो जैसा दृश्य देख रहे हैं ना वैसे ही लिख रहे हैं, ठीक है। परंतु बालिका इस समय द्वार पर क्यों जान पड़ता है वह किसी कार्यवश खड़ी है, क्योंकि उसके द्वार के सामने से कोई निकलता है तब वह बड़ी उत्साह से उसकी ओर ताकने लगती है, मानो वह मुख से कुछ कहे बिना केवल इच्छा शक्ति ही से उस पुरुष का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करने की चेष्टा करती थी, परंतु जब उसे इसमें सफलता नहीं होती तब उसकी उदासीनता बढ़ जाती। इस प्रकार दो, एक, दो, तीन करके कई पुरुष बिना उसकी ओर देखे निकल गए। अंत को बालिका निराश होकर घर के भीतर लौट जाने को अद्यतित ही हुई थी कि एक सुंदर युवक की दृष्टि, जो कुछ सोचता हुआ धीरे धीरे जा रहा था, बालिका पर पड़ी। बालिका की आँखें युवक की ओर आँखों से जा लगी। न जाने उन उदास का करुणापूर्ण नेत्रों में क्या जादू था कि युवक ठिठक कर खड़ा हो गया और बड़े ध्यान से सिर से पैर तक देखने लगा। ध्यान से देख देखने पर युवक को ज्ञात हुआ कि बालिका की आँखें अश्रुपूर्ण है। अश्रुपूर्ण नहीं, आँखों से पूरी भर हुई। तब वह अधीर हो उठा, निकट जाकर पूछा, बेटी क्यों रोती है? बेटी क्यों रोती हो? बालिका इसका उत्तर कुछ न दे सकी, परंतु उसने अपना एक हाथ युवक की ओर बढ़ा दिया। युवक ने देखा बालिका के हाथ में एक लाल डोरा है। उसने पूछा, यह क्या है? बालिका ने आँखें नीची करके उत्तर दिया, राखी। युवक समझ गया। उसने मुस्कुराकर अपना दाहिना हाथ आगे बढ़ाया। बालिका का मुख कमल खिल गया। उसने बड़े चाव से युवक के साथ राखी बाँध दी। राखी बंधवा चुकने पर युवक ने जेब में हाथ डाला और दो रुपये निकाल कर बालिका को देने लगा, परंतु बालिका ने उन्हें लेना स्वीकार न किया। बोली, नहीं, पैसे दो। युवक, ये पैसे से भी अच्छे हैं। बालिका ने कहा, नहीं, मैं पैसे लूँगी, यह नहीं। युवक, ले लो बिटिया, इसे पैसा मंगा लेना, बहुत से मिलेंगे। बालिका, नहीं, पैसे दो। युवक ने चार आने पैसे निकाल कर कहा, अच्छा ले पैसे भी ले और यह भी ले। बालिका, नहीं, खाली पैसे लूँगी। तुझे दोनों लेने पड़ेंगे। यह कहकर युवक ने बलपूर्वक पैसे तथा रुपये बालिका के हाथ पर रख दिए। इतने में घर के भीतर से किसी ने पुकारा, अरे सरस्वती, अरे सरस्वती, यानी कि सरस्वती इसका नाम था, कहाँ कहाँ गई? बालिका ने आई कहकर युवक की ओर कृतज्ञपूर्ण दृष्टि डाली और चली गई। गोलागंज यानी लखनऊ की एक बड़ी तथा सुंदर अट्टालिका के एक सज्जन कमरे में एक युवक चिंता सागर में निमग्न बैठा है। कभी वह ठंडी साँसें भरता है, कभी रुमाल से आँखें पोंछता है, कभी अपने आप ही कहता है, हाँ, सारा परिश्रम व्यर्थ गया, सारी चेष्टाएँ निष्फल हुई, क्या करूँ, कहाँ जाऊँ, उन्हें कहाँ ढूंढूं? सारा उन्नाव छान डाला, परंतु फिर भी पता न लगा। युवक आगे कुछ कहे और कहने को था कि कमरे का द्वार धीरे धीरे खुला और नौकर अंदर आया। युवक ने कुछ विरक्त होकर पूछा, क्यों, क्या है? नौकर, सरकार अमरनाथ बाबू आए हैं। युवक ने कहा, संभल कर। अच्छा, यही भेज दो। <coughs> नौकर के चले जाने पर युवक ने रुमाल से आँखें पोंछ डाली और मुख पर गंभीरता लाने की चेष्टा करने लगा। द्वार फिर खुला और एक युवक अंदर आया। युवक, ने कहा, आओ भाई अमरनाथ। अमरनाथ ने कहा, कहो घनश्याम, आज अकेले कैसे बैठे हो? कानपुर से कब लौटे? घनश्याम ने कहा, कल आया था। अमरनाथ ने कहा, उन्नाव भी अवश्य ही उत्तर उतरे होंगे। घनश्याम एक ठंडी सांस भरकर कहा, हाँ उतरा तो था, परंतु व्यर्थ। वहाँ सब मेरा क्या रखा है? अमरनाथ ने कहा, परंतु करो क्या, हृदय नहीं मानता है। क्यों? और सच पूछो तो बात ही ऐसी है, यदि तुम्हारे स्थान पर मैं होता तो मैं भी ऐसा ही करता। घनश्याम ने कहा, क्या कहूँ मित्र, मैं तो हार गया। तुम तो जानते ही हो कि मुझे लखनऊ आकर रहे एक वर्ष हो गया और जब से यहाँ आया हूँ उन्हें ढूँढने में कुछ भी कसर उठा नहीं रखी, परंतु सब व्यर्थ। अमरनाथ ने कहा, उन्होंने उन्नाव न जाने क्यों छोड़ दिया और कब छोड़ा इसका भी कोई पता नहीं चलता। घनश्याम, इसका तो पता चल गया न कि वे लोग मेरे चले जाने के एक पश्चात उन्नाव से चले गए, परंतु कहाँ गए यह नहीं मालूम। अमरनाथ, यह किसने मालूम हुआ? घनश्याम कहते हैं, उसी मकान वाले से जिसके मकान में हम लोग रहते थे। अमरनाथ ने कहा, हाँ शोक। घनश्याम ने कहा, कुछ नहीं, यह सब मेरे ही कर्मों का फल है। यदि मैं उन्हें छोड़कर न जाता, यदि गया था तो उसकी खोज खबर लेता रहता, परंतु मैं तो दक्षिण जाकर रुपया कमाने में इतना व्यस्त रहा कि कभी याद ही न आई, और जो आई भी तो क्षण मात्र के लिए। उफ, कोई भी अपने घर को भूल जाता है। मैं ही ऐसा उद्यम। अमरनाथ बात काट कर, अजी नहीं, सब <coughs> समय की बात है। घनश्याम ने कहा, मैं दक्षिण न जाता तो अच्छा था। अमरनाथ ने कहा, तुम्हारा दक्षिण जाना तो व्यर्थ नहीं हुआ, यदि न जाते न धन। घनश्याम, अजी चूल्हे में जाए धन, ऐसा धन किस काम का? मेरे हृदय में सुख शांति नहीं तो धन किस मर्ज की दवा है? अमरनाथ ने कहा, ए, हाथ में लाल डोरा क्यों बांधा है? घनश्याम ने कहा, इसकी तो बात ही भूल गया, यह राखी है। अमरनाथ ने कहा, भाई वाह, अच्छी राखी है, लाल डोरे राखी बताते हो, यह किसने बांधी है? किसी बड़े कंजूस ब्राह्मण ने बांधी होगी। दुष्ट ने एक पैसा तक खर्चना पाप समझा, डोरे ही से काम निकाला। घनश्याम ने, संसार में यदि कोई बढ़िया से बढ़िया राखी बन सकती है तो मुझे उससे भी कहीं अधिक प्यारा यह लाल डोरा है। यह कहकर घनश्याम ने उसे खोलकर बड़े यत्नपूर्वक अपने बक्स में कर रख लिया। अमरनाथ ने कहा, भाई तुम भी विचित्र मनुष्य हो, आखिर यह डोरा बांधा किसने है? घनश्याम ने, एक बालिका ने। पाठक समझ गए होंगे घनश्याम कौन है। अमरनाथ, बालिका ने कैसे बांधा और कहाँ? घनश्याम ने कहा, कानपुर में। घनश्याम ने सारी घटना यह सुनाई। अमरनाथ, यदि यह बात है, यदि यह बात है तो सत्य ही यह डोरा अमूल्य है। न जाने क्यों उस बालिका का ध्यान मेरे मन से ही उतरा। उसकी सरलता तथा प्रेम से तुम्हारे हृदय पर भाव डाला है। भला उसका नाम क्या है? घनश्याम जी कहते हैं, नाम तो मुझे नहीं मालूम, भीतर से ही किसी का नाम लेकर पुकारा था, परंतु मैं सुन न सका। अमरनाथ ने कहा, अच्छा खैर अब तुमने क्या करना विचारा है? घनश्याम ने धैर्य धर कर चुपचाप बैठने के अतिरिक्त मैं कर ही क्या सकता हूँ, मुझे जो हो सका मैं कर चुका। अमरनाथ ने कहा, हाँ ये भी ठीक है, ईश्वर पर छोड़ दो, देखो क्या होता है।
पूर्वोक्त घटना हुए पाँच वर्ष हो गए। पूर्वोक्त घटना हुए पाँच वर्ष व्यतीत हो गए। घनश्याम दास पिछले बातें प्राय भूल गए हैं, परंतु उस बालिका की याद कभी कभी आ जाती है। उसे देखने वे एक बार कानपुर गए भी थे, परंतु उसका पता न चला। उस घर में पूछने पर ज्ञात हुआ कि वह यहाँ से अपनी माता सहित बहुत दिन हुए न जाने कहाँ चली गई। इसके पश्चात ज्यों ज्यों समय बीतता उसका हृदय भी कम होता गया। अब पर अब भी जब वे अपना वक्त खोलते हैं तब कोई वस्तु देखकर चौंक पड़ते हैं और साथ ही कोई पुराना दृश्य भी आंखों के सामने आ जाता है। घनश्याम अभी तक अविवाहित थे। पहले तो उन्होंने निश्चय किया था कि विवाह करेंगे ही नहीं, पर मित्रों के कहने और स्वयं अपने अनुभव से उनका विचार बदल दिया। उन्होंने विचार बदल दिया। अब वह विवाह करने पर तैयार है, परंतु अभी तक कोई कन्या उनकी रुचि के अनुसार नहीं मिली। जेठ का महीना है। जेठ का महीना यानी कि जून मई जून का महीना चल रहा था अंग्रेजी महीने के हिसाब से, और हिंदी महीने के ज्येष्ठ महीना चल रहा था। जेठ जेठ का महीना है। दिन भर की जला देने वाली धूप के पश्चात सूर्यास्त का समय अत्यंत दुखदायी प्रतीत हो रहा है। इस समय घनश्याम दास अपनी कोठी के बाग में मित्रों सहित बैठे मंद मंद शीतल वायु का आनंद ले रहे थे। आपस में हास्यपूर्ण बातें हो रही है। बातें करते करते एक मित्र ने कहा, अजी अभी तक अमरनाथ नहीं आए? घनश्याम ने कहा, वह मनमौजी आदमी है, कहीं रम गया होगा। दूसरा इस दूसरे आदमी ने कहा, नहीं रम नहीं, वह आजकल तुम्हारे लिए दुल्हन ढूंढने की चिंता में रहता है। घनश्याम ने कहा, बड़े दिल लगी आज हो। दूसरे ने कहा, नहीं दिल लगी की बात नहीं है। तीसरे ने कहा, हाँ परसों मुझे भी वह कहता था कि घनश्याम का विवाह हो जाए तो मुझे चैन पड़े। यह बात हो रही थी कि अमरनाथ लपटते आ पहुँचे लपकते आ पहुँचे। घनश्याम ने कहा, आओ यार, बड़ी उम्र अभी तुम्हारी याद हो रही थी। अमरनाथ ने कहा, इस समय बोलिए नहीं, नहीं एक आध को मार दूँ बैठूंगा। दूसरा, जान पड़ता है कहीं से पीट कर आए हो। अमरनाथ ने कहा, तो फिर बोला क्यों? दूसरे ने कहा, क्यों बोलना किसी के हाथ बेच हाथ बेच खाया है? अमरनाथ ने कहा, अच्छा दिल लगी छोड़ो, एक आवश्यक बात नहीं। सब उत्सुक होकर बोले, कहो कहो क्या बात है? अमरनाथ घनश्याम से कहते हैं, तुम्हारे दुल्हन ढूंढ ली है? सब एक स्वर से, फिर क्या तुम्हारी चांदी है? अमरनाथ जी कहते हैं, फिर वही दिल लगी, यार तुम लोग अजीब आदमी हो। तीसरे कहते हैं, अच्छा बताओ कहाँ ढूंढी? अमरनाथ जी कहते हैं, यहीं लखनऊ में। दूसरा, लड़की का पिता क्या करता है? अमरनाथ जी कहते हैं, पिता तो स्वर्गवास करता है। तीसरा बोला, यह बुरी बात है। अमरनाथ जी कहते हैं, लड़की है और उसकी माँ, बस तीसरा कोई नहीं, विवाह में कुछ मिलेगा भी नहीं, लड़की का माता बड़ी गरीब है। दूसरा, यह उससे भी बुरी बात है। तीसरा कहता है, उल्लू मर गए, पटे छोड़ गए, घर भी ढूंढा तो गरीब, कहाँ हमारे घनश्याम इतने धनाजय और कहाँ ससुराल इतनी दरिद्र, लोग क्या करेंगे? अमरनाथ कहते, अरे भाई कहने और ना कहने वाले हम तुम हम ही तुम हैं, और यहाँ उनका कौन बेटा है जो कहेगा? घनश्याम दास ने एक ठंडी सांस ली। तीसरा कहता है, आपने क्या भलाई देखी जो यह संबंध करना विचारा है? अमरनाथ कहते हैं, लड़की की भलाई, लक्ष्मी, लड़की लक्ष्मी रूपा है, जैसी सुंदर वैसी सरल। ऐसी लड़की यदि दीपक लेकर ढूंढी जावे तो भी कदाचित ही मिले। दूसरा कहता है, हाँ ये आवश्यक एक बात है। अमरनाथ जी कहते हैं, परंतु लड़की की माता लड़का देकर विवाह करने को कहती है। तीसरा, यह तो व्यवहार की बात है। घनश्याम जी कहते हैं, और मैं भी लड़की देकर विवाह करूँगा। दूसरा कहता है, यह भी ठीक है। अमरनाथ जी कहते हैं, तो इसके लिए क्या विचार है? तीसरा क्या कहता है, देखिए विचार क्या, लड़की देखेंगे। अमरनाथ जी कहते हैं, तो कब? घनश्याम कहते हैं, कल। ठीक है, देखिए दूसरे दिन शाम को घनश्याम और अमरनाथ गाड़ी पर सवार होकर लड़की देखने चलने गए, देखने चले। गाड़ी चक्कर खाती हुई यही गंज की एक गली के सामने जा खड़ी हुई। गाड़ी से उतर कर दोनों मित्र गली में घुसे। लगभग सौ कदम चलकर अमरनाथ एक छोटे से मकान के सामने खड़े हो गए और मकान का द्वार खटखटाया। घनश्याम बोले, मकान देखने से तो बड़े जान पड़ते हैं। अमरनाथ ने कहा, हाँ बात तो ऐसी है, परंतु यदि लड़की तुम्हारे पसंद आ जाए तो यह सब सहन कर लिया जा सकता है। इतने में द्वार खुला और दोनों भीतर गए। संध्या हो जाने के कारण मकान में अंधेरा हो गया था, अतएव ये लोग द्वार खोलने वाले को स्पष्ट न देख सके। एक दालान में पहुंचने पर ये दोनों चारपाइयों पर बिठा गए और बिठाने वाली ने, जो स्त्री थी, कहा, मैं जरा दिया जला लूँ। अमरनाथ, हाँ जला लो। स्त्री ने दीपक जलाया और पास एक दीवार पर उसे रख दिया। फिर इनकी ओर मुख करके वह नीचे चटाई पर बैठ गई। परंतु जो ही उसने घनश्याम पर अपनी दृष्टि डाली, एक हृदय बेही आह उसके मुंह से निकली और वह ज्ञान शून्य होकर गिर पड़ी। यानी कि जो लड़की थी ये चक्कर आ गए नीचे, क्योंकि उन्होंने देखा था घनश्याम को, क्योंकि उसे पता था शायद यही लड़का होगा घनश्याम जो उसे राखी बंधाया था। स्त्री की ओर कुछ अंधेरा था, इस कारण उन लोगों को उनका मुख स्पष्ट न दिखाई पड़ता था। घनश्याम उसे उठाने को उठे, परंतु जो ही उन्होंने सिर उठाया और रोशनी उसके मुख पर पड़ी, त्यों ही घनश्याम के मुंह से निकला, मेरी माता, और उठकर वे भूमि पर बैठ गए। अमरनाथ विस्मित को काष्ठवत बैठे रहे। अंत को कुछ क्षण उपरांत बोले, उफ, ईश्वर की महिमा बड़ी विचित्र है, जिनके लिए न जाने तुमने कहाँ कहाँ की ठोकरें खाई, वे अंत को इस प्रकार मिले। घनश्याम अपने को संभाल कर बोले, थोड़ा पानी मंगाओ। अमरनाथ, किससे मंगाऊं, यहाँ तो कोई और दिखाई नहीं पड़ता। परंतु हाँ, वह लड़की तुम्हारी, कहते अमरनाथ रुक गए। फिर उन्होंने पुकारा, बिटिया थोड़ा पानी दे जाओ, परंतु कोई उत्तर न मिला। अमरनाथ ने फिर पुकारा, बेटी तुम्हारी माँ अचेत हो गई है, थोड़ा पानी दे जाओ। इस अचेत शब्द में न जाने क्या बात थी कि परंतु तुरंत ही घर के दूसरी ओर बर्तन खड़खड़ाने का शब्द हुआ। तत्पश्चात एक पूर्णवयस्का लड़की लौट लौटा लिए आई। लड़की मुंह कुछ ढके हुए थी। अमरनाथ ने पानी लेकर घनश्याम की माता की आंखें तथा मुख धो दिया। थोड़ी देर में उसे होश आया। उसने आंखें खोलते ही फिर घनश्याम को देखा। तब वह शीघ्रता से उठकर बैठ गई और बोली, ऐ, मैं क्या सपना देख रही हूँ? घनश्याम, क्या तुम मेरा खोया हुआ घनश्याम है या कोई और? माता ने पुत्र को उठाकर छाती से लगा लिया और अश्रु बिंदु विसर्जन किए, परंतु वे बिंदु सुख के थे अथवा दुख के, कौन कहें। लड़की ने यह सब देख देख सुनकर अपना मुंह खोल दिया और भैया भैया कहती हुई घनश्याम से लिपट गई। घनश्याम ने देखा लड़की कोई और नहीं, वही बालिका है जिसने पाँच वर्ष पूर्व अपनी उनके राखी पाँच वर्ष पूर्व उनके राखी बांधी है बांधी थी और जिसकी याद प्राय उन्हें याद आया करती है। यानी यह वही लड़की थी जो जब छोटी थी तो उन्होंने वो जब पाँच साल पहले राखी बांधी थी, यही लड़की थी वो। श्रावण का महीना है और श्रावणी का महोत्सव। घनश्याम की कोठी खूब सजाई गई है। घनश्याम अपने कमरे में बैठकर एक पुस्तक पढ़ रहे हैं। इतने में एक दासी ने आकर कहा, बाबू भीतर चलो। तो घनश्याम भीतर गए। माता ने उन्हें एक आसन पर बिठाया और उनकी भगिनी सरस्वती ने उनके तिलक लगाकर राखी बांधी। घनश्याम ने दो अशर्फियाँ उनके हाथ में फर दी और मुस्कुरा बोले, क्या पैसे भी देने होंगे? सरस्वती ने हंसकर कहा, नहीं भैया, ये अशर्फियाँ पैसों से अच्छी है, इनसे बहुत से पैसे आवेंगे। तो ये थी विश्वंभरनाथ शर्मा कौशिक द्वारा लिखित कहानी रक्षाबंधन। बहुत ही इंटरेस्ट मज़ा आया होगा आपको ये कहानी पढ़ने में और बहुत ही इंटरेस्ट कहानी है। और एक ऐसा जब होता है एक इंसान के साथ, जब किसी इंसान से हम चाहे वो कोई भी इंसान हो जिसके साथ हम अच्छे से रहे हो, फिर पाँच या छः साल में हम उनसे मिलते हैं तो कितना अनुभव होता है। तो यही कहानी है, इस कहानी का मूल उद्देश्य जैसे कि आपने पढ़ा विश्वंभरनाथ शर्मा कौशिक द्वारा लिखित कहानी, बहुत ही अच्छी कहानी है और बहुत ही प्रेम मोहब्बत इश्क से भरी रोमांचक और बहुत ही भाई और प्रेम के बीच को दर्शाने वाली कहानी है। विश्वंभरनाथ कौशिक, विश्वंभरनाथ शर्मा कौशिक ने बहुत ही अच्छी कहानी लिखी है, उनको शत शत प्रणाम। तो आपको कहानी पसंद आई और वीडियो पसंद आया या नहीं कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, अगले वीडियो में एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अगले वीडियो में हम मिलेंगे एक नई कहानी को लेकर नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।